लॉकडाउन की वजह से बहुत बच्चे ऐसे हैं जो उनके माँ बाप पे नहीं कर सकते हैं, जो बेचारे दिन में कमाते हैं, अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, उनका फ्यूचर बनाना चाहते हैं, लेकिन बदकिस्मती से यहाँ हमारे कुछ ऐसे कुछ क्या सब स्कूलों ने पूरा फीस हंड्रेड परसेंट फीस लेना स्टार्ट कर दिया। मैं गवर्नर साहब से गुजारिश करना चाहता हूँ कि स्कूल के जो फीस है उसमें खाली ट्यूशन फीस की मांग की जाए। बच्चा खाली ऑनलाइन पढ़ता है, पर्टिकुलरली सेकंड थर्ड फोर्थ तक कोई फीस नहीं होनी चाहिए, फिफ्थ तक कोई फीस नहीं होनी चाहिए, उनसे भी फीस मांगा जाता है। अगर सेवन्थ एट्थ नाइन्थ के बच्चों को ट्यूशन फीस दिया जाता है, ये ऑनलाइन क्लासेस दिए जाते हैं, उनसे अगर फीस लिया जाता है तो ठीक है। फर्स्ट का, प्राइमरी का, किंडर केजी का, सेकंड का, थर्ड का, फोर्थ का, फिफ्थ का, का बच्चा का कोई ऑनलाइन क्लासेस है नहीं, लेकिन उनके बच्चे जो, उनके बाप जो बेचारे दिन भर मजदूरी करते हैं, अब हर एक बच्चा तो हर एक का, हर एक बच्चे का बाप तो कोई बड़ा पैसे वाला तो है नहीं कि वो कहीं से भी भर देगा। तो मैं इसमें भी गवर्नर साहब से गुजारिश करना चाहता हूँ। साथ में जो हमारी वहाँ पर टीचर्स है, चाहे वो मेल है या फीमेल है, उनकी तनख्वाहें ना रोकी जाए। एक तो उनकी तनख्वाहें रोकी जाती है, दूसरे साइड से उनको बोला जाता है कि नहीं स्टूडेंट से फीस लिया, स्टूडेंट से फुल फीस लिया जाता है, लेकिन जो हमारी कुछ बहनें वहाँ काम कर रही है, कुछ हमारी बेटियाँ काम कर रही है, कुछ भाई लोग हमारे वहाँ पर एज टीचर काम कर रहे हैं, स्कूलों में पढ़ाते हैं, उनको वहाँ पर कुछ भी नहीं मिल रहा है। तो ये सब चीज़ों के लिए मैं समझता हूँ कि एडमिनिस्ट्रेशन को बहुत सीरियस नोट करने की ज़रूरत है और इसमें उनको देखने की बहुत ज़रूरत है। तीन दिन पहले हमारी मीटिंग हो गई है पार्टी हेडक्वार्टर में शिवपुरा में। वहाँ पर हमारी मेन डिमांड जो रही है वो स्टेटहुड की बात है। जो ऑनरेबल होम मिनिस्टर ने floor of the house parliament में क्लियर कर दिया कि स्टेटहुड हम लोग Jammu Kashmir को वापस देंगे। Jammu बहुत बड़ा एरिया है, Kashmir भी बहुत बड़ा एरिया है। आज तक जब भी दिया गया है यूटी से स्टेट बनाया गया है, लेकिन हमारी बदकिस्मती है हमें स्टेट से यूटी दिया गया है। लेकिन अब हम वेट कर रहे हैं उसका कि हमें स्टेटहुड वापस कब मिलेगा। अगर ऑनरेबल होम मिनिस्टर ने कमिटमेंट की है, एक साल पूरा हो गया, पाँच अगस्त से लेकर आज एक साल एक महीना हो गया, तो इतना टाइम पूरा होने के बावजूद आज तक हमारे पास स्टेटहुड अगर वापस नहीं आया है तो हम उसके लिए गुजारिश कर रहे हैं ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब से कि इसको स्टेटहुड हमें दे दे, जिससे लोगों की एक एस्पिरेशन है, जिनके सेंटिमेंट्स और इमोशंस लोगों के जुड़े हुए हैं, उससे थोड़ा सा उतना हम लोगों को फ़र्क तो नहीं पड़ेगा, लेकिन थोड़ा सा लगेगा कि चलो आज जिसके साथ हम जुड़े हैं वो हमारी तरफ थोड़ा सा ध्यान रख रहे हैं।